जितिंद्र पाल जी यूएससे महरा जी आपके चरणों में कोटी-कोटी पढ़ाओं महरा जी मंत्राकार वृत्ती होने के लिए अपनी और से क्या क्रेटन करना चाहिए देखो हमारे पास पूरी सामर्थ है भजन के लिए हम कह देते हैं हमारा मन नहीं लगता संयम के लिए कह देते हमारे में ताकत नहीं गलत मार्ग में चलने के लिए पूरी ताकत है पूरी ताकत तीन घंटे फिल्म देखने के लिए बिलकुल दिमाग में कोई परिशानी नहीं एक गंटे भागवत पढ़ने के लिए दिमाग कराब होने लगेगा आप देखो बेहिमानी देखो ना अपनी है ना तीन गंटे फिल्म देखने के लिए हराम ज़या और दो गंटे कथा में नीन आने लगेगी बात समझ में नहीं आएगी फो मतब ठकान लगने लगेगी यह हमारा मन हमाई साथ बेहिमानी कर रहा है समझो पिले हमको चाहिए कि बार बार जिव्या से और मन से भी आज सत्संग यही था धीरे धीरे हमको अब जैसे हमें कृष्ण नाम राधा नाम राम नाम जो गुरुजी ने दिया या जो प्री है तो देखो लिखो तामने लिखो कितना समय देता है मन राधा अब बीना एक आगरता के लिखी नहीं सकते हसा उसको अभी मंत्रा कार गरत्ती जो मंत्र मिला है जो नाम मिला है एक एक अक्षर मात्रा हमारे दिमाग में लिख गया एक दो चल रहा है चल रहा है बार बार कोई काम कर रहे हैं चल रहे हमारा अंतरिक चिंतन चल राधा राधा बात कर रहे हैं आपके चेरे में राधा नाम देख रहे हैं आप से बात कर रहे हैं नाम हमारे सामने कितना सरल राधा और महाप्रेम प्रदान करने वाला क्योंकि लाल्ली जो प्रेम श्मुद्र का शार रूप हैं इसलिए लाल जो अधिन है जाके अधिन सदाई सामरो अखिल कोट ब्रह्मांडो का श्वामी स्वयम राधा-राधा जबता हारी रसना राधा-रा तो हमारे अंदर जैसे धन के प्रति मातुबुद्धी हो जाती है तो मुझे धन चाहिए तो अब ओवर टाइम भी करना पड़े तो ठकान नहीं मैसूस होगी ऐसे हम डरते रहेंगे कि हमसे कोई पाप आचरण नहों हमारा भजन बढ़े अधिक से अधिक हम अपने नाम को जब महतु बढ़ी परम धन रूप परम शंपत्ति रूप देखेंगे तो मन अपने आप लेने के लिए राजि होने लगेंगा पर जवर जस्ती पहले से लगाना होता है तो आप जिसे जो जहां आशक्त चित्त है जो जहां गुरु प्रस इसको लिखना सुरू को यह बहु इसी से मन फसेगा आप देखो बार-बार लिखो ये भागेगा भी कहेगा यार ये मत करवा और कुछ करवा देखो आप करके देखना जहां आप लगोगे तो आधा मिनट है या एक मिनट फिर इसके बाद भरेगा छलांग और आपש आप से कहेगा ऐसे ही जपो, राधा राधा राधा, देखो मत, लिखो मत, क्योंकि उसको छूट मिल जाएगी, राधा राधा, अब वो मनन कर रहा है, संसार का बो गूम रहा है, और उसे लिखने में लगाओंगे, तो बीना उसके लिख नहीं सकते हैं, और लिखने फिग्यार धीरी और जिस समय फस गया उसमें लग गया बस ये खुद अपने आप चलने लगेगा आपको फिर लिखना नहीं पड़े बहुत सामर्त साली मना है वह वैसे भाग और जहां नाम लिख करके हम ध्यान करते हैं वह रूप प्रकासित हो जाता है जिसे का जाता है जो प्रियाजू का गौर वरण है ना उसे आई नहीं है देवलोक भूलोक रशातल सुनिक कभी कुल मत डरिये सहज माधुरी अंग-अंग की कही कासु सबसे सुन्दर काम देवरती है और लाल जो श्रीकृष्ण मुस्कुरा देते ना तो करोडों काम मुर्चित हो जाते है ऐसे सुन्दर है ऐसे स्याम सुन्दर की जो स्यामता है वो सर्ष्टी में है ही नहीं भाई आप बीना देखे आप कैसे बना सकते हो आप हमें देखो फिर हमारी चवी बनाओ आप से कहा जाए नाम लिया जाए प्रेमानंद की चवी बनाओ अब बनाओ तो आप कहोगे कैसे ह द्यान कर सकते हो तो ये रूप का जो दर्शन और परिचा है वो नाम करवाता है द्यान रखना नाम रूप का दर्शन कराता है दूसरा कोई नहीं करा सकता जैसे जैसे आप नाम जब करोगे वैसे वैसे रूप की भावना बनने लगी वो केवल कोरी भावना नहीं बगवान जलकने लगते हैं फिर रूप, वो रूप कही है नहीं है, वो रूब है, सब में है वो सबसे परे है, यह नाम ही परिशे करा है और जहां रूप आया तो फिर तो रूप छके घूमत रहें तनको तनिक नभान नारायन द्रग जल्व है है साप प्रिम रूप प्रभु का है जैसे दूद जो है ला बटलोई पे रखो गैस में तो उफान नहीं लगता ऐसे आनंद की उफान, चिला चिला कर रोने का मन करता है, इतना प्यारा प्रभू मेरा प्रभू है, इतना शामर्त साली भगवान मेरा है, अरे फिर वो मस्ती, वो निर्वेता, वो निश्चा, यह जन्मुन्ही के प्राप्ति के खूब नाम जब करो, नाम को ऐसे लिखो, ना प्रति तब नामा कार, तब भगवता कार, तनमयाहा, जो तनमयाह सब्द है, देखो कैसे तनमय गोपी जन, दही बेचने के लिए जा रहे हैं, ब्रजगोपी आए, भाव भी यही है कि दही लेले दही, फर्पतनमयाहा, विक्रीत उकामा, खिलगोप कन्या, मुरारि पादा पिचित वरति दध्यादिकम, कि भाई दही लेले दही कहना चाहती है, पर यहां जो प्रेम का आकरशन है, यहां मुह यह त्रिगुनात्मिका माया का नहीं है, मुह शब्द काताद पर यहां प्रेम है, इतना प्रेमा सकत है, कहना चाहती है, दही लेले दही तो कहते हैं, को कोई गोविन्द ले ले कोई दामोदर ये है इस्तितितन मयाहा इसलिए बड़े-बड़े परम्हंस गोपियों की चरण धूली माथे पे रखते हैं कि धन्य है ये ब्योहार कारे में कितनी मगन होते हुए भी ये कैसी उच्छ वस्था को प्राप्त है धर में सब कारी वही करत सिति कहा है भगवान हमें हर्ष में रियमे न जान पर है कान है कि प्राण है प्राण भे कान में कान भए प्राण में यह है तन्वयाहा ये इस्तिति है पहले नाम से सरू करो पहले प्र दखम सब से पहली बत्रदनelect और यह अंतिम होगी क्योंकि अब नाम अकेले नहीं प्रेम सहित नाम उच्छारण हो रहा है रूप चाया हुआ है लीला चिंतन में डूपा हो यह सब इसी नाम से आएगा नामकाश है इसलिए सबसे प्रार्तना करते रहते हैं बाव बने ना बने पवित्र हो अपवित्र हो कौन हो कहा कि हो इसे क गोटा है उसको डाट के फुसला बदा ऐसे ही हम सब संतान है हाँ कोई थोड़ी मूढता वाला है कोई विद्वान है कोई यह है कोई वो है यह सब जो जितना यह ब्योहार है सत्य बात एक है कि एक ही है दूसरा कोई लही उसी के हमें उसी को रिजाना है हम कहे रहे हमें जी की समझ रहे हैं, इसलिए हमारी बुद्धी शुद्ध होनी चाहिए, और वो शुद्ध करेगा नाम, नाम से बढ़ कर कुछ नहीं, भीतर और बाहर आनंद चाहते हो, सुख चाहते हो, तो नाम जब करो.